स्वागात है आप सभी को हमारे यूट्यूब चैनल में आज की इस वीडियो में लोग पढ़ने जा रहे हैं क्लास 6 का मियत प्रस्णावरली एक पिछले क्लास में हो चुका है यदि आपने उस वीडियो को नहीं देखे हैं तो प्लेलिस्ट में जाके देख ले या फिर इस व देखेंगे आरोही करम होता क्या है तो वास्ताव में जो होता है आरोही करम का मतलब होता है बढ़ते करम क्या होता है दोस्तों तो आरोही करम का मतलब होता है बढ़ते करम इसको हम आरोही करम को बढ़ते करम में लिख सकते हैं बढ़ते करम इसको हम बढ़ते करम लिख सकत तो इसमें कैसे हम इसको एरंज करेंगे जैसे संख्या हमारा दियावार है जैसे मान लेते हैं दो साथ आठ छो तीन इस तरह के कुछ संख्या दियावार है इसे बोलेगा अरोही करम में सजाएं तो इसको कैसे सजाएंगे अरोही करम में तो इसमें हम लोग देखते हैं इसको हम लोग बढ़ते करम हैं सबसे पहले हम लोग देखेंगे जानेंगे ये कि हम लोग बढ़ते हैं तो पहले अपना रियल लाइफ में हम लोग अपना बार जान लेते हैं कि जो हम लोग बढ़ते हैं तो कैसे बढ़ते हैं तो माल लिया जाए एक साल में इतना उम्र हुआ दूसरा साल में इतना उम्र हुआ तीसरा साल में कुछ ज़धा बढ़ा हुआ चमथा साल में कुछ और ज़धा साल बढ़ा हुआ पच्मा साल में और कुछ ज़धा साल बढ़ा हुआ तो इस तरह पले हम छोटे थे एक साल में इतना बढ़ा हुए, दो साल में इतना बढ़ा हुए, तिन साल में इतना बढ़ा हुए फिर चार साल में इतना बढ़ा हुए तो धीरे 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 थोड़ा थोड़ा करके बढ़ते गए तो इसी करम को हम बढ़ते करम कहेंगे जैसे पहले हम छोटा से इस्टार करके देरे देरे इसमें बढ़ते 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 बढ़ा जाएंगे तो उसी तरह संख्या को कि हमको को एरेंज करना है किसे आर्विकरम में तो छोटा से इस्टर करना है किस से चोटा से चोटा से इस्टर करते हैं तो इसमें सबसे छोटा हमको देखना है कौन है तो सबसे छोटा इसमें दिख रहा है दो है छबसे छोटा है तो यह दिखिए हैं सबसे छोटा था उसमें सबसे संख्यां हम लिखने हैं अब सबसे छोटा है उससे थोड़ा सा बड़ा उससे थोड़ा सा बड़ा कौन है इसमें देखते हैं तो यह तीन है संख्यां तीन से यह जैसे इसके बाद दुखिये थोड़ा सा बड़ा हुए तो थोड़ा बड़ा हम लोग खोज लेते हैं इसमें तो इसमें थोड़ा बड़ा बड़ा कौं हो जाएगा, इसमें आपका 6 हो जाएगा, उसके बाद आपका 7 हो जाएगा, उसके बाद हो जाएगा 8, तो यह होगी हमारा answer, यह होगी हमारा answer, इसको हम बढ़ते करम में सजा दें, इसको हम बोलेंगे आरोही करम, चलिए आगे दे 8 ग्षाटे इसका मतलब हता है घटिकराम तो इसको असी तरह से समझेंगे जैसे हमारे मैं जिसे में चावल रखा हैं दस केजी हमें इसको खाना है तो प्रती एक दिन एक केजी खाते हैं थो मेरा थोड़ा सा घटा फ그र undersidechen खाएंगे फिर थोड़ासा घटा फिर तीसरा दिन खाएंगे थोड़ासा घटेगा फिर तो यह हमारा प्रोसेस तरह चलता है कि जब अधीक चीज रहता है, उसमें से थोड़ा-थोड़ा-थोड़ा करके घढ़ता है, तो उस प्रोसेस कौन हम kiya बोलेंगे, उस फिर इस पत्रacje को हम लुग भलेंगे, कि ये घढ़ रहे, धिरे-धिरे तो इसको लोग घढ़ते करा में तो उसुत इडरा हम लोग संख्या में भी देख लेंगे कि घटेगा कैसे किस प्रकातो ही मान लेते हैं एक्जामपल दिया रहेगा मान लिये जाए जैसे 9, 11, 17, 18, 20 इस तरह के संख्या दिया वा रहेगा तो इसको हमको सजाना है तो इसको सजाएंगे कैसे तो इसको देखते हैं कि सजाते हैं सबसे हमको पहले क्या करन कम हुआ इसमें सबसे अधिक क्या है तो सबसे अधिक इसमें हमारा देख रहा है कौन संक्या है तो 20 है उससे छोटा कौन संक्या है तो 18 है उससे छोटा संक्या कौन है तो 17 है उसके बाद है 11 उसके बाद लास्ट है 9 इसमें देखिए दोस्तों पहले 20 था 20 से 18 हुआ तो यह हमारा हो गया घटते करम में इसी को आगे हम लोग देखेंगे प्रश्ण वरली एक दस्मलादों में इसी को हम लोग को पढ़ना है आरोई करम और अरोई करम के बारे में तो यह कुछ बेसिक बताएं एक्चांपल इस वीडियो में बस इतना ही मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में प्रश्ण वरली एक दस्मलादों का प्रश्ण को लेकर तब तक के लिए बाई थ्यांक्स पर वाचिंग